टार Nou डिटा डास बनाने के लिए सबसे बहर हमने लिये चावल जिनो को हमने पहले सही door मेलशेल सरा मेंड दाद सब्सक्राडी ऑफमीट क्याद है दो गिल़ास जावल हमने भीगो लिए पानी 2 गिलास, जितने चावा लेंगे उतना ही पानी लेंगे, गी, नमक 1 फूर्थ टीजपून, हरा धनिया, तड़के के लिए हमने लिया है जीरा, जीरा हमने लिया है आधी चमच, दो हरी मिर्च को हमने ऐसे लंबा-लंबा काट लिया है, लोंग, 5-6 लोंग लिया है, बड तो चलिए शुरू करते हैं हम जीरा राइस बनाने के लिए सबसे बहले हम आप ग्यास काउन करते हैं ग्यास पर रखते हैं कूकर के अंदर जाएगा दो चमच गी देसी गी बाटर आप उयल यूज करना चाते हैं वो भी यूज कर सकते हैं गी गरम हो गया है अब इसमें जाएगा तेज पत्ता जो बड़ी लाइची हमने ली थी इसके दाने निकाल लिये हैं ये लॉंक लवन हरी मिर्च और हम इसे बूलने के फिर इसमें डालेंगे हम जीरा आप इसमें प्याज भी डाल सकते हैं प्याज ऑप्शनर है ये अच्छे से भून गया है इसके भूनने के बाद हम अपनी गयास का फ्लेम लो करेंगे उसके बाद इसमें चावल डालेंगे दो तक आपक के जहिए दो बाद दो पाद रखोड़ जाएं निएसमें जाएं आपक करेंगे अब आम इसे एक मिनट के लिए भून लेंगे और धक्के रख देगे द्यान रहे हम हम जो चाबल को भून रहे है तो हमारी कैस बिल्कुल सिम होनी चुई है हमारी चाबल भून गए है अच्छे से अबन इसके अंदर हमने जो यह ग्लास लिया है इसे नापके दो ग्लास पानी इसमें डालेंगे जो हमने पहले से नापके रखा हुआ है यह पानी हम इसमें आट करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे अब हम इसमें दो सीटी लगवाएंगे और उसके बाद हम अपनी चाबल को चेक करेंगे दोवी से लाज चुकी है इसमें अब हम बत्तर खोल के देख लेते हैं प्रेशर निकल गया है हमारी चाबल बनकर बिल्कुल तयार है अब हम इसमें हारा धन्य डालेंगे हम इसे मिक्स करेंगे है हमारी चाबल बनकर त्यार है अब इसमें सर्फ कर लेते हैं युझ अक्रीघून से लेंगे युझ क्रुब युझ अब तरीघ करेंगे थोड़ा सहरा धनिया गार्णिश के लिए यह देखिए हमारा जीरा राइस बनकर बिल्कुल तयार है आप इसे कड़ी राजमा छोले या किसी भी दाल के साथ या ऐसे भी खा सकते हैं करते हैं